हाय एवरीवन, मैं हूँ Swati, welcome back to my channel. कैसे आप सब? आप सब अच्छे होंगे, सब अपने अपने ध्यान खुद रख रहे होंगे। तो आज के वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करूंगी karwachauth Makeup Look, जो कि इस मेकअप लुक को आप karwachauth में भी कर सकते हो, आप दिवाली में भी कर सकते हो। एंड बहुत ही इजी ब्रिजी सी लुक है, बहुत ज़्यादा स्टाइलिश लगती है। एंड इसको मैंने एक प्री karwachauth सेलिब्रेशन में मुझे एक जगह जाना था, इसलिए मैंने इस लुक को क्रिएट किया था। I hope video बहुत ज़्यादा आपको अच्छी लगेगी। एंड बहुत ही सिंपल सी स्टेप मैंने फॉलो की है, बट बहुत ज़्यादा प्यारा लुक निकल के आया है। तो सबसे पहले मैं अपनी फेस की यहाँ पे क्लीन कर चुकी हूँ। उसके बाद पहले अपनी टोनर अप्लाई करनी है, then उसके बाद अच्छे से मॉइस्चराइज कर लेनी है अपनी फेस को। जब भी आप मॉइस्चराइज़र अप्लाई करो अपने फेस में, फाइव मिनट्स एटलीस्ट अपनी फेस में से रहने देना है। अब उसकी जो गुडनेस है आपकी स्किन में अच्छे से चले जाए। उसके बाद मैं यहाँ पे primer यूज़ कर रही हूँ और सारे प्रोडक्ट की जो लिंक है आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। इनकेस कोई भी चीज़ आप बाय करना चाहते हो तो वहाँ से बाय कर सकते हो। तो यहाँ पे जो primer को मैं अच्छे से अपनी फेस में अप्लाई कर लूँगी। उसके बाद मैं यहाँ पे foundation ले रही हूँ, जो कि ये फेसेस कनाडा की foundation है। एंड उसको जो है इसे डॉट डॉट करके आ, मैं अप्लाई कर लूँगी, क्योंकि मेरे ड्राई स्किन है एंड ड्राई टू नॉर्मल है, तो मुझे ये जो foundation बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है। एंड ये स्टिक foundation है एंड मुझे बहुत ज़्यादा अच्छा लग रहा है। मेरे फेस के अकॉर्डिंग, मेरे स्किन के अकॉर्डिंग ये बहुत ज़्यादा अच्छे से वर्क करती है। उसको ऐसे डॉट डॉट करके अप्लाई कर लेनी है। Then आपकी फेस में एंड नेक में बोथ एरिया में अप्लाई कर लेनी है। एक ड्रैम ब्यूटी ब्लेंडर की हेल्प से उसको अच्छे से ब्लेंड कर लेनी है, क्योंकि ये भी बहुत अच्छे से जो है ब्लेंड हो जाती है एंड बिल्कुल भी आपकी फेस को ड्राई होने नहीं देता। तो ये foundation काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगता है, तो आप एक बार चेक ज़रूर कीजिएगा। अच्छे से टाइम लेके मैं अपनी foundation को जो है अच्छे से ब्लेंड कर दूंगी। उसके बाद मैं जो भी मेरे फेस में डार्क सर्कल है and dark patches, dark patches तो मेरे फेस में कहीं नहीं है, पर मुझे डार्क सर्कल है, उसको हाइड करने के लिए मैं यहाँ पे यूज़ करूँगी स्विस ब्यूटी की ये लिक्विड counceller है, उसको अप्लाई करूँगी। एंड वही सेम ब्यूटी ब्लेंडर की हेल्प से जो है आप उसको ब्लेंड कर सकते हो। तो कुछ ऐसे मुझे कर लेनी है। एंड जो भी makeup product हमने अप्लाई की है, जो भी लिक्विड प्रोडक्ट हम अप्लाई किए, उसको सेट करना बहुत ज़रूरी है। इसीलिए मैं माइग्लैम पोर एस टी setting powder की हेल्प से अपनी जो भी मेकअप को जो हमने किए थे उसको सेट कर देंगे। पहले मेरे पास ये सेटिंग powder है, उसकी हेल्प से मैं सेट कर रही हूँ। अगर आपके पास कम्पैक्ट है या फिर लूज powder है, उसी के भी यूज़ करके आप सेट करना है, बट सेट करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। कोई ये भी बोलते हैं कि अगर हम कम्पैक्ट या फिर लूज powder use करते हैं तो हमारी फेस जो है ड्राई हो जाती है, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। सेट करना बहुत ज़रूरी है। अगर सेट नहीं करोगे तो वो थोड़ी टाइम के बाद क्रीज हो जाएंगे, फिर वो आपकी जो मेकअप जो है लंबे टाइम तक टिकेगी नहीं, तो सेट करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। उसके बाद मैं अपनी आईब्रो को फिल कर लूँगी कुछ इस तरह। मैंने अभी आईब्रो सेव करके आई हूँ तो सेप बहुत अच्छा है, बस मुझे थोड़ा सा जो भी फिल करना है वो फिल कर लूँगी एंड स्पूली की हेल्प से उसको कोम कर लूँगी। उसके बाद हम बढ़ेंगे हमारी आई मेकअप की तरफ। तो आई मेकअप के लिए मैं फ़िलहाल यूज़ कर रही हूँ ये स्क्वाड गर्ल जो कि माई ग्लैम की स्क्वाड गर्ल आई पैलेट से मैं चार्म्स करके एक ब्राउन ऐसे ट्रांजिशन कलर पिक करूँगी। हमारी क्रीज में उसको कुछ इस तरह अप्लाई कर लेनी है, पहले अप्लाई कर लेनी है, देन उसको वहाँ पे जो है ब्लेंड करनी है। ऐसे कोई हार्श लाइन ना दिखे इसलिए ब्लेंड भी कर लेनी है वहाँ पे। तो दोनों आईज में सेम प्रोसेस को फॉलो करके मैं जाऊंगी, क्योंकि मैं इतना ज़्यादा प्रो नहीं हूँ मेकअप में कि मैं एक आई अच्छे से जो एक बना के फिर दूसरा आई भी जा सकती हूँ। तो हमेशा जो है मैं दोनों आईज में सेम प्रोसेस को फॉलो करते ही जाती हूँ। उसके बाद सेम पैलेट से मैं यहाँ पे कांट डील करके एक ब्राउन शेड है उसको पिक करूँगी एंड मेरी यहाँ पे जो आउटर भी में उसको प्लेस करूँगी एंड अच्छे से जो है वहाँ पे ब्लेंड कर दूंगी। कुछ इस तरह आपको जो है एक डार्क ब्राउन शेड कोई भी एक पिक करनी है एंड आपकी आउटर भी में उसको प्लेस करके ब्लेंड करनी है। उसके बाद सेम पैलेट से मैं यहाँ पे क्रू करके एक shimmery kind of crew and ट्रिपिन ऐसे करके दो यहाँ पे एक सिमरी काइंड ऑफ एक गोल्ड शेड में है, तो उसको जो है एक फ्लैट ब्रश के हेल्प से मैं पिक करूंगी एंड सेम प्लेस में उसको जो है डैप करना है। बस आपको प्रेस करनी है वहाँ पे कि वही जगह पे आपको एक कट क्रीज नहीं बनानी है, बट लुक आपको कट क्रीज जैसे ही आती है ऐसे। एंड यहाँ पे मैं अपनी eyeliner अप्लाई कर लूँगी। तो <laughs> यहाँ पे मैं अप्लाई कर रही थी बट कुछ ऐसे हुआ कि थोड़ा सा नीचे फैल गया था, तो उसको मैं अच्छे से क्लीन करूँगी, देन हम आगे की तरफ बढ़ेंगे। तो उसके बाद मैं यहाँ पे जो है जो वो हमारी कंटूर करनी है फेस की, क्योंकि कंटूर मुझे अच्छा लगता है करना। ऐसे फेस की कंटूरिंग कर लेंगे, जॉ लाइन, आपकी फोरहेड, आपकी नोज। कंटूरिंग करने से फेस थोड़ा साफ दिखती है एंड अच्छा लगता है। जिनकी फेस बहुत ज़्यादा सार्फ है उनको करने की ज़रूरत नहीं है। अगर आपको थोड़ा सा ऐसे हेवी साइड में है आपकी फेस ऐसे दिखती है तो आप थोड़ा सा कंटूरिंग कर सकते हो। नोज़ की भी कंटूरिंग कर सकते हो, जिनकी नोज़ जनरली छोटे होते हैं उनको कंटूरिंग काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी होती है। बट मेरी नोज़ जो है छोटी नहीं है, बट मुझे कंटूरिंग करना अच्छा लगता है। थोड़ा कलर भी ऐड हो जाता है एंड थोड़ा सा शेप जो है अच्छा दिखता है, तो इसलिए मैं करती हूँ। उसके बाद हम ब्लश अप्लाई कर लेंगे हमारी हाई चीक बोन्स में कुछ इस तरह। तो ब्लश के लिए मैं यहाँ पे शुगर की मिनी ब्लश जो कि जीरो टू पिंक पिनाकल ये शेड यूज़ कर रही हूँ एंड बहुत ज़्यादा प्यारा शेड है एंड काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगता है। उसके बाद मैं अपनी आईज़ में हाइलाइटर अप्लाई करूँगी, जो कि इनर कॉर्नर में अप्लाई करूँगी हाइलाइटर एंड मेरे फेस की जो हाईएस्ट पॉइंट है वहाँ पे भी अप्लाई कर दूंगी। आईज़ में ऐसे इनर कॉर्नर में अप्लाई करते हैं तो आईज़ की जो लुक है ना बहुत ज़्यादा एनहांस होती है, काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगता है। मेकअप यहाँ पे हमारा ख़त्म हो चुका है। उसके बाद मैं यहाँ पे मेकअप फिक्सर के हेल्प से अपनी मेकअप को सेट कर दूंगी। उसके बाद मैं यहाँ पे आ, कोई फेक लैशेस नहीं अप्लाई कर रही हूँ, तो इसलिए मैं यहाँ पे मस्कारा लगा रही हूँ। एंड दो कोट मस्कारा लगाते ही आपका लुक और बहुत ज़्यादा चेंज हो जाती है। तो अगर आपको कंफर्टेबल नहीं है तो आप इसको भी कर सकते हो, लगा सकते हो, फेक ग्लासेस को स्किप कर सकते हो। एंड मैंने रेड लिपस्टिक लगा ली है। एंड यहाँ पे ख़त्म होती है मेरी फाइनल लुक। आप देख सकते हैं कैसे लगा मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। एंड इस लुक को आप जैसे भी कोई भी फेस्टिवल हो या फिर वेडिंग सीजन में भी आप उसको क्रिएट कर सकते हो। बहुत ही ईजी लुक है, बहुत जल्दी झटपट से बन जाती है। तो ये थी मेरी आज की वीडियो। वीडियो आपको कैसे लगी मुझे कमेंट करके जरूर बताइए। वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक करना मत भूलना, शेयर करें अपनी फ्रेंड्स और फैमिली के साथ, और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। तो, तो ये है मेरे कंप्लीट लुक जो कि मैं प्री karwachauth सेलिब्रेशन में, जो कि ऑरा ज्वेलरी में हम गए थे, तो वहाँ पे ये सेलिब्रेशन में मैं ये आउटफिट चूज की थी। एंड karwachauth के हिसाब से परफेक्ट लुक है। एंड ये जो भी मैंने आउटफिट पहनी सारी प्रोडक्ट की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।